तो दोस्तों ये है पूरी अपडेट। मैं आपको बताऊंगा कि इन छः स्टूडेंट ने क्या गलती की जो आपको नहीं करनी, वरना आप पे भी यूएमसी केस हो जाएगा। तो कल छः यूएमसी केस हुए हैं और आप सभी को पता है कि आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम दे रहे हो आप घर से बैठकर, तो आपको Pdf बनाकर अपनी सबमिट करवानी है जो भी आपको जीमेल आईडी दी गई है। और Pdf कैसे बनाते हैं, उसका size कैसे कम करते हैं, अगर size ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो वो देरी से send होगी, उसको कैसे कम करते हैं उस उसी वीडियो में मैंने बताया हुआ आपको, तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा कि कैसे Pdf बनाते हैं, कैसे उसका size कम करते हैं। और उसके बाद आपको हार्ड कॉपी भी सबमिट करवानी होगी। तो मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूँ। इसमें लिखा है कि ऑनलाइन परीक्षा में पहले ही दिन छः विद्यार्थी हैं जो वो नकलची थे, ठीक है, उन पे यूएमसी केस हो गया। और जबकि 126 स्टूडेंट है जो उन्होंने परीक्षा दी थी। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। मैं आपको बताऊंगा कि इन स्टूडेंट की क्या गलती थी। ये देखिए पूरी अपडेट। यहाँ पे लिखा है कि चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय की स्नातक और स्नातकोत्तर की ऑनलाइन परीक्षाओं का पहला दिन था। पहले ही दिन छः विद्यार्थियों पर यूएमसी केस बनाया गया और जबकि 126 स्टूडेंट है जो उन्होंने परीक्षा दी थी। और इनकी स्टूडेंट की क्या गलती थी जो इन पे यूएमसी केस बना। लिखा है कि मंगलवार को cdlu की स्नातक की परीक्षा का पहला दिन था। सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक पहली शिफ्ट में पाँच विद्यार्थियों ने एग्जाम दिए थे। इस दौरान एक यूएमसी केस बनाया गया जिसमें छात्र की क्या गलती थी, जिसमें छात्र पर यूएमसी केस बनाया गया उसकी गलती ये थी कि उसने अपना कैमरा ऑफ कर दिया था, ठीक है, उसने अपना कैमरा ऑफ कर दिया था, जबकि आपको पहले बताया गया था कि आपको कैमरा ऑफ नहीं करना और ना ही आपको कैमरे से इधर उधर होना है, कैमरे के सामने आपको बैठना है। और 10 मिनट बाद भी जब उसने कैमरा ऑन नहीं किया तो उस पर यूएमसी केस जो है बना दिया गया। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, आपको ये गलती नहीं करनी। आपको पता है कि आपको कैमरे के सामने रहना है। जो गाइडलाइन पहले दी गई थी उसको आप देख लीजिएगा, उसमें मैंने वीडियो बना रखी है कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। और जो शाम की शिफ्ट थी आपकी दो से पाँच, उसमें एक सौ इक्कीस विद्यार्थियों ने परीक्षा दी, जिसमें से पाँच विद्यार्थियों पर यूएमसी केस बना। उन्होंने क्या किया, वो कैमरे को लॉग आउट कर दिया था उन्होंने, ठीक है, उन्होंने कैमरा लॉग आउट कर दिया था। परीक्षा ऑब्जर्वर ने उनको दस मिनट के बाद मोबाइल पर संदेश भेजा, इसने लॉगिन नहीं हुआ, पांच विद्यार्थियों पर यूएमसी केस बना दिया गया। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो ध्यान से अपनी परीक्षा दे सके। और आपको आंसर शीट अपनी Pdf बनाकर सबमिट करवानी है और हार्ड कॉपी भी सबमिट करवानी है। Pdf कैसे बनानी है उस पर मैं आपको लिंक दे दूंगा। और साथ ही साथ चार साढ़े चार सौ के करीब जो स्टूडेंट हैं उन्होंने आवेदन किया था कि हम भी ऑनलाइन एग्ज़ाम देंगे। ऑनलाइन एग्ज़ाम आपके चल रहे हैं, लेकिन आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम भी ध्यान से देने हैं, क्योंकि अगर आप नकल करते हो तो आपका जो साल है वो बर्बाद हो सकता है, आप पे यूएमसी केस बन सकता है। इस वीडियो को शेयर करिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और आगे जो अपडेट होगी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, जय हिंद।